साल 2021 का पहला Chandra Grahan 26 मई को लगने जा रहा है, जो वैशाख मास के शुक्ल पक्ष के पूर्णिमा तिथि को लगने जा रहा है। इस ग्रहण के दौरान बहुत सारी घटनाएँ होंगी। छह ग्रह वक्री अवस्था में रहेंगे। वहीं यह भयंकर Chandra Grahan रहने वाला है, क्योंकि यह काफी लंबा Chandra Grahan रहने वाला है। आपको बताना चाहेंगे कि 26 मई को लगने वाला Chandra Grahan सभी राशियों पर अलग-अलग अपना प्रभाव डालने वाला है, परंतु सभी राशियों में से छह राशियाँ ऐसी होंगी जिनको काफी ज्यादा फायदा और भाग्यशाली होने वाला है। उनको करोड़ों का धन मिलने वाला है। यही नहीं, वह करोड़पति बनने वाले हैं और धन से मालामाल होने वाले हैं। दोस्तों, इस ग्रहण के प्रभाव से देश में काफी ज्यादा प्रभाव देखा जा सकेगा, जैसे कि तूफान, भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदाएँ हो सकती हैं। दोस्तों, 26 मई को पड़ने वाला Chandra Grahan, इसका सही समय और सूतक काल, इसके अलावा कौन-कौन सी राशियाँ भाग्यशाली रहेंगी, किस प्रकार का प्रभाव सभी राशियों पर पड़ने वाला है, इनके बारे में भी हम आपको बताएँगे विस्तार से। आप उससे पहले आप लोगों को बता दें कि भारत के कौन से हिस्से में दिखाई देगा और किस-किस देश में दिखाई देगा ग्रहण काल का सूतक काल और समय तथा ग्रहण काल में बरती जाने वाली वो कौन-कौन सी महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में आपको बताएँगे। इसके साथ ही दोस्तों, उन सभी शुभ कार्यों के बारे में बताएँगे जो आप लोगों को ग्रहण काल में करना चाहिए और उन सभी अशुभ कार्यों के भी बारे में बताएँगे जिनको ग्रहण काल में करना वर्जित रहता है। जो करने योग्य हैं ग्रहण काल के दौरान आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो दोस्तों निश्चित तौर पर आपको शुभ परिणाम देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आप अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा तरक्की कर सकते हैं। जीवन के सभी प्रकार के कष्टों और समस्याओं से भी आपको छुटकारा मिल सकता है। दोस्तों, 26 मई को लगने वाला साल 2021 का पहला Chandra Grahan होगा, जो वैशाख मास के शुक्ल पक्ष के पूर्णिमा को लगेगा और हिंदू धर्म में पूर्णिमा तिथि को विशेष महत्व बताया गया है। आपको यानी इस वीडियो के अंत तक जरूर देखें। आपसे विनम्र निवेदन है कि आप एक लाइक इस वीडियो को जरूर कर दें। दोस्तों, आपने अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया है तो जरूर शेयर कर दें। आप लोगों को बताना चाहेंगे कि यह Chandra Grahan यानी आपको जो जानकारी प्राप्त होंगे दोस्तों, यह भारत में Chandra Grahan दिखाई देगा, इसलिए इसका बुरा प्रभाव भी देखने को मिलेगा। दोस्तों, आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार Chandra Grahan का जो सूतक काल होगा वो मान्य होगा। इस Chandra Grahan का अशुभ प्रभाव से राशियों पर देखा जा सकता है और वहीं शुभ राशि यानी आपको बताना चाहेंगे कि 26 मई को पड़ने वाला Chandra Grahan साल 2021 का पहला Chandra Grahan भारत सहित कई देशों में इसका असर पड़ने वाला है। यह Australia, America, South Africa, Antarctica कई देशों में देखने को मिलेगा। साथ ही दोस्तों, अब आप बात करते हैं सूतक काल की, तो ग्रहण काल का सूतक काल ग्रहण शुरू होने से 9 घंटे पहले ही सूतक काल लगेगा। सूतक काल में बच्चे यानी रोगी बीमार अवस्था में जो पड़े हुए हैं उन सभी को छोड़कर किसी अन्य मनुष्य को भोजन नहीं करना चाहिए। इस दौरान खान पान के पदार्थों में तुलसी का पत्ता रखना चाहिए। साथ ही दोस्तों, इस समय गर्भवती महिलाओं को यानी लिक्विड के अलावा किसी भी चीज का सेवन नहीं करना चाहिए। उनको घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, नहीं तो ग्रहण का असर उन लोगों पर पड़ सकता है। इसलिए घर से यानी घर की जो चौखट होती है यानी देहरी जो बोलते हैं उसको कभी भी लांघना नहीं चाहिए। सुई का, चाकू का इस समय सब्जी काटने वाले धारदार वस्तुओं का उपयोग नहीं करना चाहिए। यानी जो काटने वाली चीजें हैं उसको बिल्कुल भी नहीं छूना चाहिए। ग्रहण काल में सोना और भोजन करना दोनों ही वर्जित होता है। यानी ना ही आपको खाना खाना है और ना ही आपको सोना है। दोस्तों, ग्रहण काल में काफी महत्वपूर्ण सावधानियां बरतनी चाहिए। जब खास तौर पर कोई भी ग्रहण का सूतक काल लगता है, खासकर साल 2021 का पहला Chandra Grahan लग रहा है, इस सूर्य Chandra Grahan का सूतक काल भी लगेगा, यानी जिसका असर सभी राशि पर देखा जा सकता है। परंतु सभी राशियों में से यह बहुत ही भाग्यशाली साबित होंगे छह राशियों वालों का, जिनको धन का अंबार लगने वाला है। धन का खजाना मिलने के साथ साथ आप लोगों के करोड़पति बनने के दिन भी आ चुके हैं। जरूरतमंद लोगों को दोस्तों इस Chandra Grahan के दान करना चाहिए। सूतक काल में कोई भी शुभ कार्य बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ग्रंथों में पूजा पाठ सूतक काल में जरूर करना चाहिए, परंतु सूतक काल में आप बिल्कुल भी मूर्तियों को स्पर्श न करें। इस दौरान कोई भी शुभ कार्य बिल्कुल भी न करें। अगर आप करते हैं तो वह भी अशुभ माना जाता है। Chandra Grahan आप लोगों को महत्वपूर्ण सावधानियां जरूर बरतना चाहिए। आप Chandra Grahan के दौरान मंत्रों का जाप कर सकते हैं, जैसे कि महामृत्युंजय मंत्र, ओम नमः शिवाय, इस मंत्र का जाप करने से आपको काफी फायदा मिलेगा। इस दौरान आपको दान करना चाहिए। अनाज वगैरह का इस समय तुलसी के पत्ते का आप सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, साल 2021 का लगने वाला यह Chandra Grahan आपके यानी जीवन में काफी ज्यादा प्रभाव डालने वाला है। यह आपके जीवन में पैसों से जुड़ी, धन से जुड़ी कोई भी समस्याओं से आपको छुटकारा दिलवाने वाला होगा। परंतु यह Chandra Grahan हमारे देश के लिए काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है। दोस्तों, हमारे देश में जितने भी यह महामारी चल रही है इसका थोड़ा बढ़ा सकता है। दोस्तों, ये जो अशुभ प्रभाव है वह कई चीजों को इकट्ठा करके, कई मुसीबतों को इकट्ठा करके ला रहा है हमारे देश में। दोस्तों, जान लेते हैं एक एक करके सभी राशियों के बारे में जिनको सावधानी बरतनी है और जिनको कई प्रकार के लाभ की प्राप्ति होनी है। दोस्तों, Chandra Grahan जो सबसे पहली राशि आती है वह है वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों के लिए यह Chandra Grahan बहुत ही ज्यादा शुभ परिणाम देने वाला होगा। Chandra Grahan आपके लिए धन को लाने वाला है। Chandra Grahan आप लोगों के जीवन में रुपए पैसे में बढ़ोतरी करवाने वाला है। Chandra Grahan के प्रभाव से आपको आय के नए नए अवसर भी प्राप्त होंगे और किसी जॉब के लिए अगर आप प्रयास कर रहे हैं तो आपको सफलता भी दिलवा सकता है। वृषभ राशि के जातकों के लिए यह Chandra Grahan बेहतरीन साबित होगा। सामाजिक स्थितियां मजबूत होंगी, लोगों से मेल मिलाप होगा, आपकी योग्यताएं बढ़ेंगी, आपके पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होंगी, यानी कि आप लोगों के प्रति आप लोगों को खुशियां प्राप्त होंगी, साथ ही साथ आप लोगों को सहयोग भी प्राप्त होगा। दोस्तों, अगली जो राशि आती है जो कि Chandra Grahan पर बहुत ही ज्यादा प्रभावशाली और भाग्यशाली रहेंगी, जो कि करोड़पति बनाने वाली है, वो है मकर राशि। जी हाँ दोस्तों, मकर राशि, यहाँ पर अगर हम बात करें मकर राशि वालों की, तो अगर आप निवेश करना चाहते हैं, तो आपको पैसा लगाना चाहते हैं, तो व्यवसाय के लिए आपको बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। आपको सफलता दिलवाने वाला कहा जा सकता है। आपको धन दौलत की प्राप्ति होंगी, आपको कई शुभ कार्य करने का मौका मिलेगा, आपकी कोशिशें रंग ला सकती हैं, आपको कई अन्य क्षेत्रों में नई जिम्मेदारी मिल सकती है, आपकी प्रशंसा होंगी, आप अपने पुराने मित्रों के साथ मेल मिलाप कर सकते हैं, यानी मुलाकात हो सकती है। आप अपने आप को स्थापित करने में सफलता को हासिल करेंगे। मकर राशि के जातकों के लिए यह Chandra Grahan वरदान साबित होने वाला है। अगली राशि की बात करें जो है कुंभ राशि। जी हाँ दोस्तों, कुंभ राशि के लोगों को बैंक से लोन मिल सकता है। साथ ही आप अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की कोशिश करें। अचानक से आय के नए स्रोत सामने आ सकते हैं। जमीन जायदाद के मामले में आप फैसला ले सकते हैं, वो आपके फैसले पक्ष में आएगा। आपकी आर्थिक स्थितियां कुंभ राशि के लोगों को मजबूत होने वाली हैं। राजनीतिक से जुड़े हुए लोगों को बहुत ही ज्यादा लाभ होने वाला है। पदों की प्राप्ति होंगी। आपको पार्टी में राजनीतिक के क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों को प्रशंसा मिलेंगी, साथ ही नई जिम्मेदारियां भी आपको मिलेंगी। आप अच्छे कार्य कर सकते हैं। आपकी मान सम्मान प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होंगी। कुंभ राशि के लोगों के लिए यह Chandra Grahan वरदान साबित होगा। अगली जो राशि आती है वो है मिथुन राशि। जी हाँ, मिथुन राशि के जातकों के खर्चों में थोड़ी सी कमी देखने को मिल सकती है, लेकिन जरूरत पड़ने पर पैसे भी आप लोगों को मिल सकते हैं। अचानक से आपको कहीं से धन का लाभ हो सकता है, जो आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने में, सुधारने में आपके काफी अहम साबित होगा। दोस्तों, आप अपने जीवन में सफलता के नए कीर्तिमान को स्थापित कर सकते हैं। मिथुन राशि वाले जातकों के प्रेम संबंधों में काफी मधुरता बनी रहेंगी। कार्यस्थल में चल रहे विवाद खत्म होंगे और यह आपके लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है। अशुभ प्रभाव से बचने के लिए ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना चाहिए। साथ ही यह समय आपके लिए नए अवसरों को लेकर आ रहा है। आप अपने स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा चिंतित रह सकते हैं। अगर यहाँ पर बात करें, कुछ समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं। आप उन समस्याओं से बाहर निकलने के लिए प्रयास कर सकते हैं। आपको अपने पिता का सहयोग भी प्राप्त होगा। यहाँ पर आपको शुभ परिणाम दायक कहा जा सकता है। मित्रों, मिथुन राशि वालों के लिए भी यह Chandra Grahan वरदान साबित होगा। अगली जो राशि आती है वो है तुला राशि। जी हाँ, तुला राशि वाले जातकों को इस ग्रहण के दौरान सावधानी रखने की बेहद ही आवश्यकता है। पैसों से जुड़े आपको लाभ हो सकती हैं। कई चीजें हैं आपके इनकम को बढ़ाने में आपका सहयोग करेंगे और साल 2021 का पहला Chandra Grahan आपके जीवन में बहुत ही लाभकारी साबित होगा। अगर आप कहीं पैसा लगाते हैं जैसे जुआ, सट्टा, लॉटरी, शेयर मार्केट इत्यादि में, तो आपको लाभ मिलेगा। आपकी आमदनी में डबल मुनाफा होगा। अगर आप किसी से मनमुटाव कर रहे हैं तो आपके रिश्ते जो टूट सकते हैं। परिवार के लोगों का परिवार में आप लोगों पर गहरा असर पड़ सकता है। परिवार की जिम्मेदारियां आपके प्रति बढ़ सकती हैं। सोच समझकर कार्य करने की जरूरत रहेगी और Chandra Grahan का प्रभाव आपके व्यक्तिगत स्थिति पर पड़ सकता है, जो आपकी आर्थिक स्थिति को सुधारने में सहायता करेगा। आप किसी महत्वपूर्ण लाभ को कर सकते हैं। किसी भी प्रकार के दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ सकता है। दोस्तों, इस समय आपको खुद के सावधानियों को अपनी वाणी पर नियंत्रण करें। यहाँ पर अगली राशि की हम बात करें तो अगली जो राशि रहने वाली है वह है धनु राशि। जी हाँ दोस्तों, इस ग्रहण का जो प्रभाव वो होगा वो धनु राशि पर अच्छा खासा पड़ने वाला है। आप अपने संतान को लेकर चिंतित रह सकते हैं, लेकिन इस Chandra Grahan के प्रभाव से आप लोगों को संतान की ओर से बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ रहना पसंद कर सकते हैं। आपके वरिष्ठ अधिकारी आप लोगों के प्रोफेशनल से संबंधित हैं, उनके साथ संबंध बनाए रखने की ज़रूरत रहेगी। संतान के पराक्रम से बेहद ही खुश नजर आ रहे हैं। संतान की तरफ से आप काफी ज़्यादा खुश रहेंगे और यह Chandra Grahan धनु राशि वालों के लिए बहुत ही शुभ साबित होगा। यहाँ आप लोगों को धन संबंधित कई चीजों में मुनाफा भी देंगे, यानी यहाँ तक कि आप लोगों को गुप्त धन की प्राप्ति होगी। इसके लिए गुप्त धन के चलते आप करोड़पति बन सकते हैं। पूजा पाठ में आपका मन लगेगा। दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें धनु राशि वाले जातकों को आप अपने सुख साधनों में, ऐश्वर्य में, धन दौलत में बढ़ोतरी करते हुए नजर आ रहे हैं। समाज में आपकी मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी। साल 2021 में लगने वाला यह Chandra Grahan आपके लिए काफी महत्वपूर्ण रहेगा। यहाँ सावधानी बरतनी होंगे। वहीं अगली जो राशि है जो कि यह Chandra Grahan वरदान साबित होगा वो है मीन राशि। मीन राशि के जातकों को यहाँ पर सावधानी रखने के साथ साथ इन लोगों के जीवन में कई प्रकार की घटनाएं घटित हो सकती हैं। किसी भी लेन देन के मामले में आपको बचकर रहने की जरूरत रहेगी। उधार बिल्कुल भी ना करें, हालांकि यहाँ पर रुका हुआ पैसा भी आपको वापस मिल सकता है। धन संबंधित किसी भी काम को करने के योग बन सकते हैं। आप बिना किसी काम के, जॉब के भी धन कमा सकते हैं। लोगों के बीच आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। सोच समझ कर कार्य करने की जरूरत रहेगी। आप बहुत ज़्यादा खुश रहेंगे। आपको अपने खोया हुआ प्यार मिल सकता है। कुल मिलाकर चीज़ें बेहतर होंगी और कुछ नई चीज़ें भी आप लोगों के जीवन में समाहित होने वाली हैं। ऐसे में आप सभी चीज़ों पर ध्यान देने की जरूरत होगी। आप सभी से संबंधित आप जीवन में मंत्र का जाप कर सकते हैं। दोस्तों से संबंधित वगैरह वगैरह उनको नहीं करवाना है, उनको कुछ भी नहीं करना है। सिर्फ उनके घर में आपको इस समय सावधानी बरतनी है, मंत्र जाप करना है। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि इस Chandra Grahan के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए आप सभी नियमों का पालन करें। ओम नमः शिवाय गायत्री मंत्र का जाप करें। आप महामृत्युंजय मंत्र का जाप कर सकते हैं। आप इस समय गरीबों को दान दे सकते हैं, अनाज का दान दे सकते हैं। कुल मिलाकर जो छह राशियां हैं वो करोड़पति बनने वाली हैं। वह Chandra Grahan का सही समय, सूतक काल और छह राशियों के बारे में हमने आपको बताया। तो दोस्तों, जाते जाते आप इस वीडियो को लाइक और कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ।